भाई वो कार्ड्स के गिव अवे का विनर कल की वीडियो में आपको पता चल जाएगा। तो yes, so much champions of the world, मैं हूं 3dxchetan and welcome to the best wrestling channel on this Asian subcontinent. Yeah, prove me wrong. सबसे पहले शुरुआत करते हैं Ronda Rousey से। वैसे बात करने को तो बहुत चीजें हैं, Roman Reigns, Cody Rhodes and so many other stuff, but सबसे पहले Ronda Rousey ने एक चीज बोली, कह रही कि यार काश मैं Tiple H के एरा में आई होती, मेरी सबसे बड़ी गलती थी कि मैं विंस मैकमैहन के एरा में आई। अब मैं आपको इसके ट्रांसलेट करके बता देता हूँ कि Ronda Rousey ने क्या बोला। ये तो इंग्लिश में बोला था, मैं आपको हिंदी में ट्रांसलेट करके बता देता हूँ। I am sorry Triple H, मैंने जो भी wwe के बारे में पूरा बोला वो मेरे मुंह से निकल गई। मैं विंस मैकमैहन की बुराई कर रही थी, मेरे को wwe से कोई दिक्कत नहीं, प्लीज मुझे बुला लो वापस, प्लीज मुझे बुला लो, मैं भूल गई थी मैं यूएफसी में नहीं लड़ सकती दोबारा, <laughs> मुझे बुला लो। या if you like the translation please like कर देना। <laughs> खैर रात में ही धमाका हो गया। अब I know कि आप लोग कह रहे हो धमाका, कौन सा धमाका? अबे ये Roman Reigns के लिए थीम सॉन्ग जो ड्रॉप कर दिया इन्होंने, ऑफिशियल थीम सॉन्ग जो Roman Reigns का करंट वाला अब बन चुका है, उसके लिए इन्होंने ऑफिशियल वीडियो भी निकाल दी है, थीम सॉन्ग भी निकल चुका है, अब कोई भी हमें एडिटेड देखने को नहीं मिलेगा। एंड the thing is कि जो हमारा वो पुराना वाला थीम सॉन्ग था Roman Reigns वाला, वो रेस्ट इन पीस हो चुका है। We we are going to miss that obviously, क्योंकि यार उससे हमारी यादें जुड़ी है भाई साहब। कब से 2021 से चालू हुआ था ना ये वाला थीम सॉन्ग, 2021 से 22, 23 एंड 24, 3 साल तक जो ग्रेटनेस प्रोवाइड की है। और अब इस वाले थीम सॉन्ग का नाम ग्रेटनेस है और मैं कंप्लेन बिल्कुल भी नहीं करूंगा। मेरे को लगता है कि ये वाला थीम सॉन्ग भी बैंगर है। अब आप मेरे को मनहूस कह लो या क्या कह लो, कल मैंने नंबर 1 पे वो वाला थीम सॉन्ग रखा था और कल ही Roman Reigns का नया थीम सॉन्ग लॉन्च हो गया। <laughs> कह रहा अच्छा इसने वन रख दिया, अभी हटवाते हैं रुको। अच्छा Roman Reigns के बारे में मार्क हेनरी ने बड़ी सही चीज बोली। मार्क हेनरी कह रहा है यार Cody Rhodes उतना बड़ा स्टार नहीं है wwe के अंदर जितना बड़ा Roman Reigns है। वो तो पिछले कुछ महीनों में Roman Reigns गायब हो गया, इसीलिए ये सब है, अदरवाइज तो पिछले 3-4 साल से जो wwe रिवॉल्व कर रही है वो Roman Reigns के अराउंड ही कर रही है। देखो मार्क हेनरी से मैं डरता वरता नहीं हूँ, लेकिन पर बंदे ने झूठ भी क्या बोला है, बंदे ने क्या झूठ बोला है मेरे को एक बात बताओ। Roman Reigns ही एक स्टोरी लाइन है जिसकी वजह से हमें बाकी स्टोरी लाइंस में भी मजा आ जाता है। अब काफी लोग इस चीज को भी बोलेंगे नहीं भाई Cody Rhodes की स्टोरी लाइंस भी इंटरेस्टिंग रही है, इंटरेस्टिंग रही है। मेरे को एक बात बताओ, आप Roman Reigns की स्टोरी लाइन जब Roman Reigns था भी नहीं, अभी की मैं बात कर रहा हूँ, Roman Reigns था भी नहीं, तब उसकी ज्यादा हाइप थी then Cody Rhodes. Cody Rhodes के सोलो सिकोआ मैच में कोई इंटरेस्टेड नहीं था, they were they were all hyped to see Roman Reigns only. अगर आपको लग रहा है कि वो मेन इवेंट इसीलिए क्योंकि Cody Rhodes था इसीलिए, नहीं नहीं नहीं। हाँ मैं इस चीज़ से ज़रूर अग्री करूंगा कि भाई बिगेस्ट बेबी फेस तो ज़रूर रहा है बंदा, लेकिन Roman Reigns जिस चौड़ में आया है ना, वो बिगेस्ट बेबी फेस का भूत भी निकाल देगा Cody Rhodes का। अब इसका यही सोल्यूशन है wwe के पास, या तो दोनों को ही बेबी फेस रखे या Roman Reigns को बेबी फेस बनाए, because मेरे को इतना पता है कि Cody Rhodes को बीट कर देगा Roman Reigns when it comes to baby face aura.
क्योंकि जो बंदा हील में इतना तगड़ा कर गया और जो रिएक्शन उसको मिला है समर स्लैम में, उसके बाद से तो पता चल गया बेबी फेस के मामले में Roman Reigns को अब कोई नहीं हरा सकता भाई। पूरा बदला लेने वाला Roman Reigns हम लोगों से, जो लोग कह रहे थे ना कि उस टाइम पे 2017-16 के टाइम पे अबे हमारे गले में फंस रहा है Roman Reigns, जब ये जबरदस्ती का क्यों बना रहे हो बेबी फेस जब ये नहीं है, अब तो ये है, अब तो बनाएंगे भाई, अब तो फंसाओ गले में। Roman Reigns के बारे में डेव मेल्टजर ने ये भी बोला कि ये लोग wwe वाले अवॉइड कर रहे हैं clash between Jacob Fatu and Roman Reigns, ताकि फ्यूचर में जब इनका फेस ऑफ हो तो वो बहुत बड़ी चीज़ हो। अबे तुम क्लैश की बात कर रहे हो, कलेश हो गया बेचारे जेकब फाटू के साथ अपने समर स्लैम में, इंजरी हो गई है इसीलिए नहीं हो पाया, अदरवाइज आपको लग रहा है कि इनके बीच नहीं होता। वेल चांसेस भी हैं, क्या पता, क्या पता वो इंजरी ही फेक उस टाइम पे करनी हो, लेकिन वो सही में इंजरी हो गई। But Roman Reigns versus Jacob Fatu is definitely one match जो कि सोलो सिकोआ वाले मैच से भी ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि जेकब फाटू जीतेगा या नहीं, बट एक वो होता है ना कि Roman Reigns के फैंस के दिलों में अगर डर बैठा सकता है कोई सुपरस्टार ब्रॉक लेसनर और जॉन सीना के अलावा, तो वो जेकब फाटू ही है। अब Roman Reigns के फैंस कह रहे हैं भाई कुछ नहीं, हमारे अंदर डर, डर नहीं बैठता, हमारे अंदर, भाई मुझे पता है भाई डर देखो सबके अंदर बैठता है, दिखाते नहीं है बस। खैर सैमी ज़ेन को क्या फेंक के मारा bron breakker ने, उसकी जो फुटेज wwe ने बाद में निकाली उसमें तो अलग ही लेवल का दिख रहा है। ऐसा लग रहा है सैमी ज़ेन भाई तुम ये क्या कर रहे हो, तुम अपनी बॉडी को इतना दाव पे क्यों लिखा लगा रहे हो फॉर ऑल those people जो कि आपको सोशल मीडिया पर ये लिख रहे हैं, मैं तो बोर हो गया इसके कैरेक्टर से, क्या करता है ये, क्या है, जाना ब्लड लाइन में, कौन है तू, अब तेरी हमें लड़ाई की कोई वो नहीं है, किस बात का रीमैच मिल गया तेरे को, अच्छा है तेरे से चैंपियनशिप चली गई। ऐसे बंदों के लिए आप अपने पूरी बॉडी को क्यों दाव पे लगा रहे हो, बहुत बुरी तरीके से मारा। ये बेसिकली उन लोगों के लिए था जो लोग कहते हैं ना wwe फेक है, मैं कह रहा हूँ चलो फेक है भाई, तुम लोग इस तरीके से तुम्हें कोई गद्दे पे भी फेंक देगा ना तुम्हारा हाथ उतर के नीचे गिर जाएगा भाई, क्या बात कर रहे हो यार भाई। bron breakker एक अलग ही स्पीशी है और ये बंदा क्या है यार, ये फ्यूचर है, ये सब कुछ है भाई। <laughs> Roman versus Jacob Fatu, Roman versus Cody, अब हटाओ भाई। मैं ये कह रहा हूँ जब रोमन वर्सेस bron breakker होगा तब क्या होगा, मेरे को लगता है वही होगा रियल पासिंग the torch वाला सेगमेंट। और उसके अलावा bron breakker ने क्रेडिट भी दिया cm Punk और paul heyman को अपने मेन रोस्टर ट्रांजिशन के लिए। हम लाइक paul heyman का समझ भी आ रहा है, cm Punk को क्रेडिट क्यों दिया? ओह, फिर बाद में पता चला वो इसीलिए क्योंकि cm Punk के कॉन्ट्रैक्ट में था कि हर सुपरस्टार उसकी तारीफ करेगा, तो भले ही उनका हाथ भी ना हो तब भी। <laughs> अबे मजाक कर रहा हूँ भाई, सीरियस ही हो क्या ऐसा सही में? नहीं भाई ऐसा कुछ भी नहीं है यार, सही में cm Punk और paul heyman ने हेल्प करी होगी bron breakker की, उनको लग रहा होगा कि भाई ये ब्रॉक लेसनर जैसा है, हमारा कनेक्शन भी रहा है ब्रॉक लेसनर के साथ, चलो इसकी हेल्प करते हैं, और बहुत तगड़ी हेल्प करी। मैं कहूँगा कि bron breakker के मामले में मैं स्टार्टिंग में डर रहा था जब ये बंदा लोकल टैलेंट से लड़ रहा था ना कि यार कुछ हो ना जाए बेचारे के साथ, नहीं अब तो परफेक्टली फिट हो गया है, अब ये wwe चैंपियनशिप भी जीत जाएगा, कोई शौक की बात नहीं होगी। उसी के साथ साथ एक ऐसा मैच जो कि एक रॉ से टीज हुआ, that is a tag team match between Drew McIntyre and Gunther versus Randy Orton and CM Punk.
एक star studded lineup with such talents कि हाँ भैया रिटर्निंग सुपरस्टार cm Punk है, wrestling वेटरन Randy Orton है हमारे पास, अभी के जो ट्रेंड में चल रहा है बंदा drew mcintyre है, and then world heavyweight champion Gunther भी है। ये ऐसा मैच है जो कि मैं कहूँगा कि ठीक है भाई आप gunther वर्सेस Randy Orton को डिले पे डाल लो, उसको बाद में दे दो, है ना, बैड ब्लड में दे दो, हेल इन अ सेल में, लेकिन ये टैग टीम मैच अगर दे सकते हो तो देखो कोई प्रॉब्लम है नहीं मुझे रे, ये तो बोनस ही है। मेरे को एक बात बताओ, इस मैच में किसी को क्या प्रॉब्लम दिख रही है? हमें cm Punk और Randy Orton साथ में टैग टीम देखने को मिल जाएगी, हमें cm Punk लड़ते हुए देखने को मिल जाएगा, हमें cm Punk और drew mcintyre की राइवलरी में एक एडिशनल लेयर ऐड होती दिखाई दे जाएगी। रैंडी और Randy Orton और gunther का डायरेक्ट मैच नहीं होगा कि भैया चैंपियनशिप जीतते ही Randy Orton को आके पीट दिया, तो वो भी नहीं होगा। तो बहुत सारी चीजें हमें इस मैच से देखने को मिल सकती है। This is the match जिसके लिए मैं वोट करूंगा। इसके लिए अगर मेरे को कहीं दिल्ली में भी जाना पड़ेगा कि हाँ भैया इधर जाना है मेरे को, इधर जाके वोट देना है तब जाके मैच होगा, मैं वो भी करने के लिए रेडी हूँ। और बताओ, शायद ही कोई ऐसा बंदा होगा जो कि इस मैच से डिसएग्री करेगा। मेरे को कमेंट्स में लिख के बताओ आप में से कितने लोग हैं जो कि इस मैच को नहीं चाहते, फिर मैं उनको ब्लॉक करूंगा। <laughs> हाँ, gunther की बात चली भाई साहब, gunther का क्या फोटो आया है 2024 का, ये देखो gunther और काइजर, और यही आप 16 साल पहले का फोटो देखो gunther एंड लुडविग काइजर, इतने छोटे से दोस्त हैं ये, ये मेरे को नहीं पता था भाई। लुड, लुडविग काइजर देखो कितना छोटा है, gunther देखो कितना छोटा है। तुम लोग यार क्या <laughs> बहुत बुरा होगा, बहुत बुरा होगा भाई। बट वॉल्टर इतना इसमें कुचू पुचू लग रहा है, पता भी पता भी नहीं होगा किसी को कि अगर हम इसको करेंगे तो आगे चल के हमारा क्या हाल कर सकता है। क्या ये वही बंदा है जो कि छाती पे ऐसे मारे कि आपके प्राण बाहर आ जाए? ये वही बंदा है भाई, क्या ट्रांसफॉर्मेशन है यार। और लुडविग काइजर तो मैं सही में बता रहा हूँ, ये तो पहचान में नहीं आ रहा मेरे को। वॉल्टर तो फिर भी पता चल रहा है, ये काइजर नहीं। अच्छा, एक कॉन्ट्रोवर्सी सी हो रही है, ऐसा लग रहा है क्योंकि अभी ना एक ऐसी स्मैकडाउन के बारे में जिसमें भी Roman Reigns का रिटर्न हुआ, उसमें ऐसा पता चला कि जो टीवी पे सबसे ज़्यादा सेगमेंट देखा गया ना उस उस पूरी शो के दौरान, वो था Cody Rhodes वाला सेगमेंट, Cody Rhodes और केविन ओवेंस वाला, not Roman Reigns के रिटर्न वाला। बट then जब यूट्यूब के नंबर्स आए तो पता क्या चला, Roman Reigns वाली रिटर्न के साढ़े तीन मिलियन के ऊपर व्यूज है, मीनवाइल कोडी और रोड्स और केविन ओवेंस वाले के पाँच लाख भी नहीं है। तो लोग कह रहे हैं कि कहीं इस स्ट्रैटेजी का फायदा Cody Rhodes ने तो नहीं उठा लिया कि यार उसे पता था कि Roman Reigns आने वाला है, लोग ये सोचेंगे स्मैकडाउन में कि Roman Reigns ओपन करेगा शो तो उसकी जगह मैं ही कर लेता हूं और फिर मैं यहाँ पे व्यूअरशिप बटोर लूंगा। क्या ये Cody Rhodes का प्लान था? ऐसा लोग कह रहे थे। मेरे को ये बताओ कि Cody Rhodes के पास इतनी पावर कैसे आ गई कि वो Roman Reigns को बताएगा तू पहले आएगा तू बाद में आएगा। इतना तो दिमाग लगा लो यार, क्या Cody Rhodes ये सोचेगा? और इतना और दिमाग लगा लो कि जिस तरीके से Roman Reigns आया था पीटने के लिए, अबे पीटने के लिए आया था भाई Roman Reigns, तो क्या वो Roman Reigns स्टार्टिंग में आके पीट देता? किसे पीटता? बुलाता पहले, अरे सोलो चाचा आ जाओ पीट लो, ये ये होता। कुछ भी लॉजिक लगाते हैं भाई। बट It is shocking to see कि कोडी एंड केविन ओवेंस वाला सेगमेंट ज़्यादा नंबर्स ड्रॉ किया देन Roman Reigns का सेगमेंट से। ये है शॉकिंग वाली बात तो है। मैं ये भी नहीं देखो मेरे को ये भी पता है कि टीवी वालों को पता थोड़ी होता है, किसी को भी क्या पता होता है कि स्टार्टिंग में कौन आने वाला है, Roman Reigns कब आएगा, तो ऑब्वियसली देखेंगे। तो मान लो कि स्टार्टिंग में दो लाख लोगों ने देखा, तो मैं ये एक्सपेक्ट करूंगा उन्हें इतना तो पता चल गया ना, अच्छा अभी रोमन नहीं आया तो बाद में आएगा, तो बाद में भी तो देखेंगे, बाद में कम कैसे हो गया, ये Roman Reigns के साथ हुआ क्या है, मेरे को कोई एक्सप्लेन करे। उसके अलावा dominik mysterio का रिसेंटली लोगन पॉल के साथ बड़ा सैवेज सेगमेंट आया। मैं सेगमेंट क्या मतलब वो इंटरव्यू में इतनी सेगमेंट्स सैवेजेस वाली बातें आई। एक तो वो जापान को लेके जो dominik mysterio ने लोगन पॉल के लिए भाई मजा आ गया, और netflix के बारे में भी बताया कि किस तरीके से एक्सप्लिसिट कॉन्टेंट जो आने वाला है netflix के अंदर wwe की तरफ से, लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि है ना वो वाली चीज़ें भी हों, टेबल्स पे आग लग जाए, एंड then अब यार मेरे को तो ऐसा लग रहा है मेरा चैनल भी अनसेंसर्ड हो जाएगा क्या रॉ के netflix पे आने पे, क्योंकि जो चीज़ें हो रही है वो बोलनी तो पड़ेंगी और बिना बोले तो बात नहीं चलेगी। लेकिन भाई डब्ल्यू डब्ल्यू यूट्यूब वालों को कौन बताएगा कि भाई इधर हो गया इसीलिए हम ये बोल रहे हैं, अदरवाइज हमारा कोई वो नहीं था इरादा। नहीं भाई देखते हैं क्या क्या होता है। बट dominik mysterio ने तो खुल के बोल दिया कि भाई देखो ऐसी चीज़ें ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना, क्योंकि अगर वो हर बार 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 होगी तो फिर उसका मज़ा भी नहीं है। ये बात dominik mysterio ने बहुत सही बोली है कि अगर बार बार होगी तो मज़ा नहीं आएगा, जैसे उनको बार बार बू मिलती है तो मज़ा नहीं आता। <laughs> नहीं हमें तो आता है भाई, उसे मज़ा नहीं आता, हमें तो dominik mysterio को बू मिलने में बड़ा मज़ा आता है। लेकिन अभी तो जेन्युइनली मज़े में है dominik mysterio, क्योंकि इस समय पर टॉप सेलिंग अपैरल आइटम्स, यानी कि जिसके सबसे ज़्यादा कपड़े बिक रहे हैं, मर्चेंडाइज बिक रही है wwe शॉप पे इस समय पर, वो dominik mysterio है। अबे ये क्या हो गया, ये डर्टी dominik mysterio आप ड्रॉ कब से बनने गए भाई? <laughs> नहीं यार समझ आता cm punk, और वो भी Roman Reigns के रिटर्न के बाद, Roman Reigns के रिटर्न के बाद Dominik Mysterio one of the top merchandise seller है। क्योंकि आप यूजुअली ये एक्सपेक्ट करते हो ना कि चलो Roman Reigns का रिटर्न हुआ ठीक है भाई, नंबर वन पे रोमन की टी शर्ट होगी, नंबर टू पे रोमन की दूसरी टी शर्ट होगी, नंबर थ्री पे cm Punk होगा, नंबर फोर पे कोडी होगा, नंबर फाइव पे कोई dominik mysterio इस लिस्ट में, इनक्रेडिबल मैन यार, ये तो सल्यूट की बात है यार। लोगन पॉल इसमें भी कहेगा हाँ मेरे पॉडकास्ट की वजह से हो रहा है, मेरे पॉडकास्ट की वजह से। बढ़िया, that is it for this video. Definitely comments में आप अपने थॉट्स लिख के बताना regarding that CM Punk and Randy Orton versus Drew McIntyre and Gunther के टैग टीम मैच के बारे में। और साथ ही साथ ये बताओ साजिश करी है क्या Cody Rhodes ने सही में Roman Reigns के ज्यादा? अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।